आज की वीडियो में हम एक ऐसी मचली की नसल के बारे में बात करेंगे जिसकी प्रजाती आज भी सबसे समझदार प्रजाती मानी जाती है आज हम बात कर रहे हैं बाईजी डॉल्फिन के बारे में यह एक मीठे पानी की सिटासियन प्रजाती थी जो यांगतजी नदी में रहती थी जिवाश्म रिकॉर्ड के अनुसार यह प्रजाती पहली बार प्रशांत महसागर में दिखाई दी और लगबग 20 मिलियन साल पहले यांगतजी नदी में चली गई चीनी पौरानिक कथाओं में इसे यांगतजी नदी की देवी माना जाता था इसके विलुप्त होने के कारण कुछ इस तरह थे इनकी खाल के हैंड बैक और दसतानों की अंतराश्ट्रे बाजारों में मांग होने के कारण इनका बहुत बड़ी मातरा में शिकार होने लगा नमबर दो जहाजों के बलेड से गटने के कारण नमबर तीन मचली पकडने के जाल में फसने के कारण नमबर चार विदुत के द्वारा मचली पकडने के कारण नमबर पांच नदियों में कूडा फेकने से बहुत सी बिमारी होने के कारण धीरे धीदे यह विलुप्त होती गई 1950 के दशक में चीन के अधोगी करण से पहले यांक्तजी के संपन्ड परिस्थितिक तंद्र में अनुमानित 6000 बाईजी थे 1980 के दशक के मध्य तक सर्वेक्षनों से पता चला कि केवल कुछ 100 बाईजी ही बचे थे और 1997 में यह घटकर केवल 13 ही बची और अंत में 2006 में इसे पूरी तरह से विलुप्त गोशित कर दिया गया तो कुछ इस तरह मनुष्य के ज्यादा शिकार और प्रदुशन के कारण बाईजी डॉल्फिन विलुप्त हो गई कुछ इस तरह की और जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारी वेबसाइट गुरुशाला के साथ